इस वैकेंसी का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चौबीस चार दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो गया है और इसका लास्ट जो है आपका तेईस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा। टोटल आपका एक मंथ लगभग है और इसका जो सीबीटी एग्ज़ाम हो सकता है जून में होगा, तो ज़्यादा टाइम नहीं है आप लोगों के पास में। तैयारी अभी से ही आप लोग फॉर्म भर के स्टार्ट कर दीजिए। आपका जो है जूनियर मैनेजर जो पोस्ट है, इसके लिए आपका सैलरी पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार पर मंथ आपको दिया जाएगा। और इसमें जूनियर मैनेजर में जो आपका सिविल है, टोटल पोस्ट इसमें इकतीस है और इसके लिए जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है, बैचलर डिग्री मांगा है और भी आपका सिविल इंजीनियरिंग से सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपका इसके लिए मांगा गया है। अगला जो पोस्ट है आपका junior manager operation and B and D, इसमें टोटल सतहत्तर पोस्ट पे बहाली आई है और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है दो साल का आपका M B A, P G D B A, P G D B M, P G D M in marketing business में होना ज़रूरी है आपका और इसमें भी आपका साठ परसेंट आपका मार्क्स मांगा गया है। अगला जो पोस्ट है आपका जूनियर मैनेजर मैकेनिकल, इसमें टोटल तीन पोस्ट पे बहाली है और इसमें जो आपका बैचलर डिग्री मांगा गया है mechanical, electrical, mechatronics, industrial engineering, production engineering, automobile engineering, manufacturing engineering, instrumentation and control engineering, electronics and communication engineering, electronics engineering और इसमें भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपका मांगा गया है। इन सारा क्वालिफिकेशन से आपका अगर कुछ भी है तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगला जैसे पोस्ट जो है एग्जीक्यूटिव का जो है, इसका जो आपका सैलरी तीस हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार पर मंथ आपको दिया जाएगा। और एग्जीक्यूटिव में जो है पहला जो है आपका सिविल, इसमें तिहत्तर पोस्ट पे बहाली है। इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है और भी आपका सिविल से, और इसके लिए भी आपका जो मार्क्स है सिक्सटी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव में जो अगला जो है इलेक्ट्रिकल का वैकेंसी है, इसमें टोटल बयालीस पदों पर बहाली है और इसके लिए जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है तीन साल का diploma electrical, electronics, power supply, instrumentation and control, industrial electronics, electronics instrumentation, applied electronics, digital electronics, power electronics, इसमें भी आपका सिक्स परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। इतने सारा क्वालिफिकेशन दिया गया है एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए। अगला जो पोस्ट आपका एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन, इसमें टोटल जो है सतासी पदों पे बहाली है और इसके लिए भी आपका तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है और भी electrical, electronics, micro processor, TV engineering, fibre optic communication, telecommunication, communication sound and television, TV engineering, industrial control, electronic instrumentation, बहुत सारे इसमें क्वालिफिकेशन दिया गया है और इसमें भी आपका मार्क्स जो है सिक्सटी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए।
अगला जो आपका एग्जीक्यूटिव में पद है आपका operation and B N B D, इसमें टोटल दो सौ सैंतीस पोस्ट पे बहाली है और इसका जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है, ग्रेजुएशन मांगा गया है आपका, वो भी सिक्सटी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए आपका मार्क्स। एग्जीक्यूटिव में जो अगला पद है आपका मैकेनिकल, इसमें टोटल तीन पोस्ट पे बहाली है। इसमें तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है, वो भी mechanical, electrical, electronics, manufacturing, electronics, production engineering, automobile, instrumentation and control engineering, ये सारा क्वालिफिकेशन आपका अगर कुछ भी है तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स से इसका कम नहीं होना चाहिए। अगला जो पद है आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव, इसका जो आपका सैलरी है पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार रुपया दिया जाएगा। और इसमें पहला जो है आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल में, इसमें टोटल 135 पद पर बहाली है। इसमें मैट्रिक आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए मैट्रिक में, और दो साल का आपका आईटीआई होना चाहिए, अप्रेंटिसशिप आईटीआई, एस एससीवीटी और एनसीवीटी किसी भी होना चाहिए, वो भी आपका इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिशियन वायरमैन या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से, वो भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए इसके लिए भी। और अगला जो पद है आपका junior executive signal and telecommunication, इसमें टोटल एक सौ सैंतालीस पदों पे बहाली है। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया आपका, वो भी आपका मैट्रिक आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और दो साल का आपका आईटीआई होना जरूरी है। S C B T, N C B T आपका जो ट्रेड है इसके लिए electronics, communication, information technology, TV and radio, electronics, instrumentation, industrial electronics, applied electronics, digital electronics, power electronics, computer, computer networking, data network, और इसमें भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपका कम नहीं होना चाहिए। अगला जो आपका पद है junior executive operation and BD, इसमें टोटल 225 पदों पे बहाली है। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन आपका मांगा गया है दो साल का आईटीआई मांगा गया है, वो भी आपका एनसीवीटी, एससीवीटी ट्रेड से, और कोई भी ट्रेड है तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका मार्क्स जो है सिक्सटी परसेंट कम नहीं होना चाहिए। अगर आप ग्रेजुएट हैं तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगला जो पद है आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल, इसमें जो आपका चौदह पदों पर बहाली है और इसमें भी आपका मैट्रिक जो आपका है सिक्सटी परसेंट कम नहीं होना चाहिए। और इसमें दो साल का आईटीआई मांगा गया है, जो भी आपका एससीवीटी, एनसीवीटी से आपका fitter, electrical, motor mechanic, electronic and instrumentation trade से आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी मार्क्स आपका सिक्सटी परसेंट कम नहीं होना चाहिए। अगर इसमें जितने सारे पदों पर बहाली है, अगर उसके लिए आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है, वो सारा क्वालिफिकेशन आपका तेईस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक आपका सारा कुछ रहना चाहिए, तभी इसके लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं।
और जो एज लिमिट है आपका जूनियर मैनेजर के लिए 28 से लेकर 27 साल के युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा जो आपका एग्जीक्यूटिव जो है 18 से 30 साल के युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा जो आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव, इसमें भी आपका 18 से लेकर 30 साल के युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो एज मांगा गया वो एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपका इतना जो 18 से 27 या 18 से 30 आपका एक से एक एक दो हज़ार इक्कीस तक उससे कम ही होना चाहिए, 30 साल मैक्सिमम से। अगर आप S T S C O B C N C L candidate है तो आपको एक्स्ट्रा एज में रिलैक्सेशन मिलेगा, वो यहाँ पर बताया गया है, तो इसको आप लोगों ने एक बार देख लीजिएगा। एस टी एस सी का आपका पंद्रह साल मैक्सिमम आपका दिया जा रहा है और ओ बी सी के लिए तेरह साल मैक्सिमम आपको दिया जा रहा है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आप लोगों कहीं भी कार्यरत है, जैसे government sector, semi government sector, public sector, जो भी अब अंडरटेकन है या फिर ऑटोनॉमस बॉडी में, तो आप लोगों ने इसके लिए अगर अप्लाई कर रहे हैं, अगर इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जिस फील्ड में काम कर रहे हैं वहाँ से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको लेके आके यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा या फिर इंटरव्यू होगा वहाँ पर आप लोगों को दिखाना पड़ेगा, तभी जाके ये लोगों को सेलेक्ट करेगा। और जितने सारे पद हैं सबका आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा और बहुत समय आपका डॉक्यूमेंट सॉरी सबका जो है सीबीटी तो होगा ही और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इंटरव्यू और मेडिकल टेस्ट होगा। तो बहुत सारा का है जो इसमें कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं होगा और इंटरव्यू नहीं होगा। तो जैसे बता देता हूँ, जैसे junior manager, junior manager operation and BD, junior manager mechanical, ये सारा में इंटरव्यू होगा। बाकी जितने सारे पोस्ट है इस सब में आपका इंटरव्यू नहीं होगा। और सिर्फ एक ही पोस्ट में जैसे executive operation B and D, इसमें आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। अदरवाइज सारा में आपका जो है एक से लेकर बारह जो पोस्ट है इस सब में आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं होगा। इसमें सिर्फ कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल टेस्ट होगा। और आपका जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका दो घंटे का होगा और इसमें 120 क्वेश्चन होगा और सारा जो है ऑब्जेक्टिव मल्टीपल टाइप रहेगा। इसका जो पेपर होगा आपका इंग्लिश और हिंदी दो लैंग्वेज में आपका रहेगा और आपका एक अगर मिस्टेक होता है तो zero point two five marks काट लिया जाएगा। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर अगर आप लोगों ने एस टी आपका इसका क्वालिफाई करने के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको ज़रूरी है और अनरिजर्व के लिए थर्टी परसेंट मार्क्स जो है आपका S C, O B C, N C L, E W S के लिए मांगा गया है और ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्क्स अगर एस टी कैंडिडेट है तो उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा, तभी इसके लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। और जो आपका सीबीटी टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे और उनको आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, तो वहाँ पर ही आपको सारा डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल लेके जाना है।
आपका जो एग्जामिनेशन सिटी है आपका अहमदाबाद, गुवाहाटी, वाराणसी, पटना, भुवनेश्वर, चेन्नई, दिल्ली, एनसीआर, जयपुर, लखनऊ, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, नागपुर, भोपाल, विशाखापट्टनम, रांची, रायपुर, पुणे, तिरुवनंतपुरम, चंडीगढ़, मोहाली, ये सारा स्टेट में आपका सीबीटी एग्ज़ाम आपका होगा। आपका जो एग्जामिनेशन फ़ी है आपका junior manager unreserved OBC NCL और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए एक हज़ार रुपये लगेगा। दूसरा जो आपका पोस्ट है आपका एग्जीक्यूटिव, इसमें अनरिजर्व ओबीसी एनसीएल और ईडब्ल्यूएस के लिए नौ सौ रुपये लगेगा। तीसरा जो आपका पोस्ट है आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव, इसमें अनरिजर्व ओबीसी एनसीएल ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ रुपये आपका फ़ी लगेगा और plus bank charges plus GST भी आपको देना पड़ेगा इसके लिए। और जो आपका SC ST PW eight ex ex serviceman जो है इनको आपका फ़ी नहीं लगेगा। आप लोगों को जो अप्लाई करना है ये वेबसाइट देख सकते हैं W W W dot D F C C I L dot com. इसी में आपको इंग्लिश में फॉर्म फिल करना है। यही वेबसाइट आपका मेन है, इसी में आप लोगों को फॉर्म फिल करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसमें जितना सारा पोस्ट है सबका पोस्ट कोड दिया गया है। अगर आप लोग एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तब भी इसमें पॉसिबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगर एक से ज़्यादा पोस्ट आप लोग भरिएगा तो। अगर आप लोगों को फॉर्म भरने में कोई प्रॉब्लम होगा या फिर इसके बारे में कुछ जानकारी चाहिए तो यहाँ पर ही एक मेल दिया गया है D F C C I L E exam help desk twenty twenty one at the rate Gmail dot com इस या फिर जो नंबर दिया गया zero two two six one zero eight seven five nine zero, ये दोनों में आप लोगों को अपना जो क्वेरीज है उसमें पूछ सकते हैं। अगर कुछ अभी आप लोगों का डाउट रहेगा तो फॉर्म के रिगार्डिंग या फिर कुछ भी आप लोगों को डाउट रहेगा। इस फॉर्म के रिगार्डिंग जो भी इम्पोर्टेंट था मैंने सारा कुछ बता दिया। फिर भी आप लोगों का अगर कुछ डाउट होगा तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मैं इसका एडवर्टाइजमेंट आपका कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग इसको डाउनलोड करके एक बार पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वैकेंसी को भरें। और इसी तरह की वैकेंसीज़ की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई नया वैकेंसी डालूं उसकी जानकारी आपको मिल जाए। Thank you for watching.